अदिक्षक ग्रेड टू से हुई सेवा निर्वित हुई है उनकी न्यूक्ति बतार क्लर्क 20 जन्वरी 1989 लोक निर्मान विभाग फतेपुर में हुई थी पदोनत्ती के उपरांत वे फिर इसी कार्याले फतेपुर में बतार अधिक्षक ग्रेट टू में करीब दो साल सेवाएं देने के उपरांत आज सेवा निर्वित हुई है आप सबको पता है कि हम आज यहां पर सरला देवी जी जो सुपर्डेंट ग्रेट टू के पद से रेटायर हो रहे हैं उनके रेटायर्मेंट के समारों के उपलक्ष में हम लोगों कट्टे हुए है अलिकुस सब देर पहले ही इनके साथ मेरी बात हो रही थी तो इनने मुझे बढ़ाया कि यहां पर इन्होंने पीडल्डी में लोग नहुक्नावभाग में तकरीमन तेतीस साल से भी ज्यादा की इन्होंने अपनी जो सेवाएं इस विभाग को दी हैं तो यह बहुत लंबा एक समय है जो कि इन्होंने इसमें वतीद किया और इसमें से इनका जादा से जादा समय जो है वो फत्यपुर में ही इन्होंने लगाया कि विए यह जवाली आजपस में रहे तो मैं मेरा मैं भी 99 में जब आया तब फत्यपुर में आया तब मेरा परीचे सरलाजी के साथ हुआ था हम यहां पर ही फत्यपुर सम्डीजन में ही मैं चरिस्ट भी अपने इमानदारी के साथ किया तेरी अपनी आशी सोच है हम पतनी भगवान की किसी इच्छा की वज़े से हम लोगों को साथ में कहीं पर सभी अलग अलग जो हमारे करमचारी हैं को काम करने का मौका मिलता है काम करने का मौका मिलता है और साथ में देश और अपने परदेश की सेवा करने का मौका मिलता है यह एक उपर इसको कह सकते हैं प्रभू के ही कुछ देन है कि हम लोग आज यहां पर सुपलों की कट्थे बैटे हुए अधरवाइज इतना बड़ा इतनी बड़ी दुनिया है इतने देश है इसमें इतने प्रदेश है और उनमें हम कैसे आज हम सब यहां पर इकट्थे होके ह हमें सोभाग्य मिला है कि हम आपस में मिलके यहां काम कर रहे हैं इपार्टमेंट में काम करते हुए ही मुझे लगता हम घर से सुब़े जल्दी निकलते हैं घर से 8-8 बजे के करीब हमारी प्यारी हो जाती आने की और घरों में ही कई अपने वारों में बताता हूँ तो मैं